अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएँगे mutton PulaoPulao. इसके लिए आधा किलो मटन लिया हुआ है, इसे साफ़ धो के रखा हुआ है, मीडियम साइज़ के पीस किए हुए। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, वन टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे, टू टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, टेस्ट के अकॉर्डिंग हरी मिर्च का पेस्ट डालेंगे, वन टेबल स्पून ज़ीरा पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून बरीसो पाउडर डालेंगे। यहाँ पे दही लिया हुआ है, इसे अच्छे से फेंट के रखा हुआ है, ये भी इसमें डालेंगे। दही मेरा अपना घर का बना हुआ है, इसकी लिंक मैंने डाली हुई है। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे एक घंटे के लिए मैरिनेट होने रख देंगे। इसे हमको ढक के रखना है। यहाँ पे हमने पौना किलो चावल लिया हुआ है, इसे धोएंगे और इसे भी एक घंटा भीगने के लिए रख देंगे। यहाँ पे एक बर्तन लिया हुआ है, बर्तन अच्छे से गर्म हो गया है, इसमें भी हम तेल डालेंगे। तेल भी अच्छे से गर्म हो गया है, इसमें हम दालचीनी डालेंगे चार पीस, इसी में हम काली मिर्च डालेंगे आठ से दस, बड़ी इलायची डालेंगे एक, आठ से दस लौंग डालेंगे, तेज़पत्ता डालेंगे, दो हरी इलायची डालेंगे, थोड़ा सा शाहजीरा डालेंगे, इसे क्रश करके डालेंगे, इससे इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। इसमें हम फूल डालेंगे और आठ से दस करी पत्ता डालेंगे। इन सब चीज़ों को हम दो मिनट तक भुनेंगे। इसमें खुशबू आना स्टार्ट हो गई है अच्छे से। अब इसमें हम बिरिस्ता डालेंगे दो मुट्ठी। बिरिस्ता भी मेरा अपना घर का बना हुआ है, इसकी लिंक मैंने डाली हुई है। और इसे दो मिनट तक हम भुनेंगे। यहाँ पे ये भी अच्छे से मैरिनेट हो गया है। अब इसे हम इसमें डालेंगे। बिरिस्ता डालने के बाद ज़्यादा देर हमको भुनना नहीं है। इन सब चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। पाँच मिनट तक मसाले को अच्छे से भुनेंगे हम। और जिसमें हमने मैरिनेट होने के लिए रखा हुआ था, इसी में हम पानी डाल के लेंगे ताकि सारा मसाला हमको मिल जाएगा अच्छे से। अब इसे हम गलने के लिए रख देंगे। आधा घंटा हो गया है, मैंने दो बार इसे बीच में अच्छे से मिक्स किया हुआ था। अभी हम चेक करते गोश्त हमारा अच्छे से गला या नहीं। गोश्त हमारा अच्छे से गल के रेडी हो गया है। इसमें भी हम आलू डालेंगे। दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हुए हमने। अगर आप नहीं खाते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें भी हम पानी डालेंगे चावल के हिसाब से। इसमें भी हम चावल डालेंगे। चावल भी हमारे अच्छे से फूल गए। इससे जो ये चावल हमारा खुला खुला बनेगा। देखो इसमें दम आना स्टार्ट हो गया है ना, अच्छे से पकना स्टार्ट हो गया है। अब इसमें हम एक नींबू का रस डालेंगे, इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद इस पर हम थोड़ा सा पुदीना डालेंगे और एक मुट्ठी बिरिस्ता डालेंगे। इन सब चीज़ें डालने के बाद इसे हम अच्छे से दम देंगे पंद्रह मिनट तक एकदम कम आंच पे। यहाँ पे पंद्रह मिनट हो गए, पुलाव हमारा तैयार हो गया है। इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है, इसका कलर भी देखो माशाल्लाह कितना अच्छा है। इसे भी हम सर्व करेंगे। आप भी बनाएं, आप भी ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताना आप लोग को मेरी रेसिपी कैसी लगी।
हाय फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे मम्मा की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.